हाई, when it's math, it must be maths by MIA, welcome again to the world of maths by MIA So, जैसा कि SSE 44 चल रहा है, आज सब्तम अध्याय है और इस अध्याय का मैंने नाम दिया है, तारकावद यह मैंने नाम क्यों दिया है, मैं आपको बाद में बताऊंगा, पहले मैं आपसे चालता हूँ कि छोटे से easy question को solve कीजिए और answer को comment में post कीजिए I hope आपने video post किया होगा, question को solve किया होगा, बहुत easy questions है, आप बोच सकते हो sir, आपसे उमीद की गई थी, इतनी easy question की नहीं बट यह 40 जो 40 हा चर रहा है, important 40 concept चर रहा है, चाहे तो इसमें easy आएंगे, tricky आएंगे, बट वो सारे concepts आएंगे जो आपके exam में दिख सकते हैं तो मैंने सबसे पहले में आपसे बात करना चाहता हूँ, तारका वद क्यों किया था, तो तारका जो है वो बालकांड का एक आपका विवरन है, जिसको बहुत अच्छी तरह से लिखा गया है रमायन में, रमायन रामा और रावन की बीच की कहानी है, बट यह तारका बीच म हम किसी एक concept से निकल के दूशरी concept की तरह जा रहा है, तो यह जो है, वही है, बहुत भार एक्जामशन दिखते हैं क्या है, number system में algebra का question, algebra में trigon ka question, trigon में geometric question, तो यह दिखतो रहा है मुझे geometric question, आपके पास दिया हुआ है, कि दो side दिया हुआ है, बहुत साइट दिया हुआ ह जब समझ में आता है तो लगाते क्या है हिरोन्स फॉर्मॉला लगाईगा तो हो जाएगा कोशन टफ हो जाएगा लेंदी तो यह तारकावद की तरह से जुमिट्टी का कॉंसेप्ट जो इंपॉर्टन कॉंसेप्ट है निकल के ट्रिगो की तरफ जा रहा है तो यहां पे जब से तीस सेकंड में ही इसको दो मिन्ट का कॉंसेप्ट नहीं बनाना है हिरोन्स फॉर्मॉला डालेगा दो मिन्ट का कॉंसेप्ट बनेगा दो साइट और एरिया दिया हो तो हम लोग दो फॉर्मॉला यूज करते हैं एरिया ओफ ट्रैंगल इसको डेल्टा से लिखा रता है बस यह दो एजी से concept अप्यूज कीजिए, प्लीज नोट डाउन कीजिए, दो sides और area दिया है, तो हमें ठीको लगाना है, geometry से थोसर बाहर निकलना है, तो यहाँ पे लिखा हुआ है, half into, अगर इस area value को मैं ठीटा माननों, तो half into 6 into 10 into sin theta का value ही दिया हुआ है, 18 जो की question में given है, यहां 3 यहां 5, तो मैं बहुत सकता हूँ, sin theta का value 3 बटा 5 है, जहां से मैं cost theta बहुत प्यास से निकल सकता हूँ, 4 बटा 5 है, अब cost theta का value होता है, this square plus this square, तो यह देखेगा 6 square plus 10 square minus 6 square upon 2 into 6 into 10, तो आपको cost formula पता होना चाहिए टीगों में, अगर यह question हो, तो आप 30 second के अंदर इ यहां हो जाएगा, 24, 24, 96, 96 से 100 कटेगा, तो मैं अगर इधर लेकर आँ, तो आपके लिखना हूँ, x square plus 100 minus 96, तो x square का value हो जाएगा 40, x का value हो जाएगा root 40, कम बता हो जाएगा 2 root 10, और root 10 को डट लिजिएगा, विकाज आगे के अध्याय में, मैं root 10 को यूज करूँगा, so root 10 का value, अगर हम decimal के 2 digit में देखें, तो होता है 3.16, आगे मैं आपको आगे के अधियाय में बताऊँगा, यह बहुत important है, अगर इसमें 2 multiply कर दूँँ, तो यह हो जाएगा 32, और यह हो जाएगा 6, 6.32, हमें निकालना था 16 plus x, x का value है 6.32, का मतलब 22.32 is the answer of this question, बहुत basic सा concept है, but एक important concept है, कई बार मैं आगे के भी अधियाय में लेके आऊँगा, कि हम दो concepts को एक साथ यूज करके question को solve करते हैं, यह बहुत बार दिखने की उमीद है, हाँ, यह भी तक दिखा नहीं है, basic exams है, but एक important question आपकी exam से बन सकता है, तो इसको note कीजिए, और तारका का वद कीजिए तो हम लोग आगे भी huge करेंगे, दो concepts, दो topics, एक साथ एक ही question में, जो exam में दिखे हैं और दिखने के chances बहुत जादा है, तो मैं आपसे चाहता हूँ कि आप लोगों को बताइए कि 40 चल रहा है, उनको अपना best दीजिए, अपना best दीजिए, मैं अपना best देता रहूँगा, 40 इस concept बहुत जल्द आपके सामने आएंगे, मैं इसको speed up करूँगा और अपना best दूँगा, तो God bless you, happy learning and bye bye